वर्ल्ड बैडमिंटन चैंपियनशिप गोल्ड मेडल जीतने वाली पीवी सिंधु की चर्चा आज हर जुबान पर है। उन्हें देश भर से बधाई संदेश आ रहे हैं। केंद्रीय खेल मंत्री किरण रिजिजू ने उनसे मुलाकात की और 10 लाख रुपए का चेक भी इनाम के तौर पर दिया है। यहां तक कि वर्ल्ड चैंपियन पीवी सिंधु से प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने भी मुलाकात की और मोदी जी ने सिंधु की तारीफ करते हुए कहा, सिंधु भारत का गौरव है। वे एक ऐसी चैंपियन है जिन्होंने स्वर्ण पदक जीतकर देश का नाम ऊंचा किया है। उन्हें भविष्य के लिए शुभकामनाएं। सिंधु की जीत के आगे सब ये भूल गए कि भारत के पैरा बैडमिंटन प्लेयर्स ने भी बीडब्ल्यूएफ वर्ल्ड चैंपियनशिप में 3 गोल्ड सहित टोटल 12 मेडल जीते हैं, जिनमें प्रमोद भगत ने भारत के लिए 2 गोल्ड मेडल और manasi Joshi ने भी 1 गोल्ड मेडल जीता है। अपनी जीत के एक दिन बाद पैरा बैडमिंटन के कांस्य पदक विजेता Sukant Kadam ने भी पीएम नरेंद्र मोदी को ट्वीट कर उनसे 12 पैरा मेडलिस्टों से मिलने के लिए कहा। Sukant Kadam ने ट्वीट कर लिखा, माननीय नरेंद्र मोदी सर, हम पैरा बैडमिंटन एथलीट भी पैरा बैडमिंटन विश्व चैंपियनशिप में 12 पदक जीत चुके हैं और हम भी आपका आशीर्वाद चाहते हैं। आपसे अनुरोध है कि हमें मिलने की अनुमति दें, जैसा कि हम एशियाई खेलों के बाद मौका चूक गए थे। सुकांत की ट्वीट के एक दिन बाद प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने ट्वीट किया, 130 करोड़ भारतीयों को भारतीय पैरा बैडमिंटन टीम पर गर्व है, जिन्होंने बीडब्ल्यूएफ विश्व चैंपियनशिप में 2019 में 12 पदक जीते हैं। पूरी टीम को बधाई, जिनकी सफलता बेहद खुशी और प्रेरक है। इनमें से प्रत्येक खिलाड़ी उल्लेखनीय है। इससे पहले खेल मंत्री किरण रिजिजू ने भी विश्व चैंपियनशिप में शानदार प्रदर्शन करने के लिए सभी पैरा शटलरों को बधाई दी और उनसे मुलाकात की। रिजिजू ने पदक विजेताओं को 1.82 करोड़ रुपए दिए, जिनमें स्वर्ण पदक विजेताओं को 20 लाख रुपए, रजत पदक विजेताओं को प्रत्येक को 14 लाख और कांस्य विजेताओं को प्रत्येक को 8 लाख रुपए दिए गए हैं। आपको बता दें कि पुणे निवासी Sukant Kadam आपको बता दें कि पुणे निवासी Sukant Kadam का बायां पैर विकलांगता से ग्रसित है, लेकिन उन्होंने इसे अपनी कमजोरी नहीं बनने दिया। इंजीनियरिंग कॉलेज के फर्स्ट ईयर में धीमी गति और उनके बाएं पैर की विकलांगता के कारण सुकांत को कॉलेज की टीम में नहीं लिया गया। उन्होंने पूरे एक साल इसके लिए मेहनत की और आखिरकार टीम का हिस्सा बन ही गए। 2012 में गिरीश एंड गोंडा के ब्रॉन्ज मेडल जीतने के बाद सुकांत को पता चला कि विकलांगों के लिए पैरा बैडमिंटन नामक एक खेल है, जिसमें उन्होंने कोशिश की और अपने संकल्प और मजबूत इरादों के बदौलत उन्होंने भारत के लिए अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर बैडमिंटन खेलने में सफलता हासिल की। आज सुकांत पैरा बैडमिंटन में वर्ल्ड के नंबर 2 के प्लेयर है। साथ ही महाराष्ट्र गवर्नमेंट में तालुका स्पोर्ट्स ऑफिसर भी है। और भी ताजा तरीन अपडेट्स के लिए सब्सक्राइब करें Gajab Khabre.